आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि आपको फाइंड करना मैक्सिमम और मिनिमम, ठीक है, मैक्सिमा या मिनिमम फाइंड आउट करिए। वैल्यू ऑफ द function दे रखा आपका y is equal to nine minus का x माइनस थ्री का होल स्क्वायर है, ठीक है। तो हम लोगों ने ये Physics में पढ़ रखा है, basic Mathematics में मैक्सिमा और मिनिमा निकालने के लिए। तो इसका सबसे पहला पॉइंट क्या होता है कि अगर आपका y is equal to दे रखा हमारा क्वेश्चन में नाइन और माइनस का हमारा है x माइनस थ्री का होल स्क्वायर है, तो सबसे पहले मैक्सिमा या मिनिमा निकालने के लिए हम लोग उस पर पहले क्या करते हैं, उसका डेरिवेटिव जीरो करते हैं। तो डेरिवेटिव जीरो करेंगे मतलब d y by d x का वैल्यू क्या करेंगे, जीरो के बराबर करेंगे। तो यहाँ से अगर मैं डेरिवेटिव जीरो करूंगा तो d y by d x पहले कितना आ जाएगा, तो d y by d x हमारा आ जाएगा। ये टर्म तो आपका कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा और माइनस का तो पावर आ जाएगा मल्टीप्लीकेशन में x माइनस का थ्री, और अब x माइनस थ्री का करेंगे डिफरेंशिएशन तो x का हो जाएगा वन और माइनस थ्री का हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से देख सकते हैं कि ये dy by D x का वैल्यू आ गया। अब अगर इसको मैं जीरो के बराबर इक्वेट करूंगा तो हमारा यहाँ से x का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो हमारा यहाँ से x का वैल्यू तीन के बराबर आएगा। अब ये इस, इस तीन पे क्या होगा, तो इस x इक्वल टू तीन पे या तो हो सकता है मैक्सिमा या फिर हो सकता है मिनिमा। अब हमें चेक करना है, तो इसको चेक करने का तरीका क्या होता है, इसको चेक करने का तरीका होता है कि इसका जो डबल डेरिवेटिव है, ठीक है, डबल डेरिवेटिव मतलब d square y by d x square, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ गया तो पॉजिटिव आया तो इस x इक्वल टू थ्री पे, ठीक है, कहाँ पे चेक करेंगे, तो एट x इक्वल टू थ्री पे चेक करेंगे, और अगर x इक्वल टू थ्री पे ये वैल्यू पॉजिटिव आ गया तो x इक्वल टू थ्री पे आपका देगा मिनिमा, ठीक है, x इक्वल टू थ्री पे आपका देगा मिनिमम। अब या फिर दो केस, दूसरा केस क्या हो सकता है कि दूसरा केस हो सकता है कि ये आपका लेस देन जीरो हो जाए, और अगर लेस देन जीरो आ गया x इक्वल टू थ्री पे तो वो पॉइंट आपका दे देगा मैक्सिमा, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा काम क्या करना पड़ेगा, इस, इसको हमें फिर से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर इस वैल्यू को सबसे पहले मैं हल्का सा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ तो d y by d x का वैल्यू कितना आया था, तो d y by d x का वैल्यू हमारा आया था माइनस का आया था टू एक्स और प्लस का हमारा आया था थ्री, ठीक है। अब इसको मैं क्या करूंगा, तो एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करूंगा, तो ये हमारा आ जाएगा डी स्क्वायर वाई और बाई हमारा आ जाएगा डी एक्स स्क्वायर, तो माइनस टू एक्स का हमारा हो जाएगा माइनस का टू और थ्री का हमारा हो जाएगा डी जीरो। तो देख सकते हैं कि ये जो वैल्यू है हमारा, ये वैल्यू कितना आ रहा है, तो ये वैल्यू आपका लेस देन जीरो आ रहा है सारे वैल्यू पे। ये फर्क नहीं पड़ता कि x इक्वल टू थ्री लीजिए, आपका जो डबल डेरिवेटिव है वो आपका निगेटिव आ ही रहा है, ठीक है। निगेटिव आने का मतलब क्या है, तो निगेटिव आने का मतलब है कि आपका क्या देगा, तो निगेटिव आने का मतलब है कि आपका मैक्सिमा देगा, ठीक है।
अब उस मैक्सिमा का वैल्यू क्या होगा? तो हम लोग x इक्वल टू थ्री पे चेक कर लेंगे, ठीक है? तो x इक्वल टू थ्री हम लोग इस इक्वेशन में पुट कर लेंगे, ठीक है? तो इस इक्वेशन में हम लोग x equal to three put करेंगे तो हमें मिल जाएगा वहाँ का मैक्सिमा, ठीक है? तो अगर मैं x equal to three put करूँगा तो y is equal to कितना हो जाएगा? तो नाइन और माइनस का x x के जगह पे हमें क्या पुट करना है? थ्री पुट करना है ना? तो ये हमारा हो जाएगा थ्री और माइनस का थ्री और इसका कर लेंगे होल स्क्वायर तो ये आपका ज़ीरो हो जाएगा। तो जो आपका मैक्सिमम वैल्यू आएगा y का, वो हमारा किसके बराबर आ जाएगा? तो मैक्सिमम वैल्यू आपका नौ के बराबर आ जाएगा, ठीक है? और ये हमारा हो जाएगा आपका मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है? और ये आपका हो जाएगा फाइनल आंसर, ठीक है? Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।